यू एई में रश्मिका कैसे सेलेब्रेट कर रही है अपना बर्थ डे रश्मिका ने फैंस के साथ अपने बर्थ डे की कुछ पिक्चर्स को किया शेर क्या यहां भी विजदेवर कॉंड़ा थे रश्मिका के साथ फैंस ने गेसिंग गेम किया शुरू पुष्पा अनिमल जैसी ब्लॉगबस्टर फिल्म्स में अपनी आक्टिंग का हुनर दिखाने वाली रश्मिका मंदाना 5 एप्रिल को अपना 28th बर्थ डे सेलेब्रेट कर रही हैं और अपनी इस पिक्चर को शेयर करते हुए रश्मिका ने लिखा रश्मिका की इस अडॉरेबल पिक्चर को देख कर फैंस उन्हें बर्थ डे विश करने के साथ साथ एक सवाल भी पूछ रहे हैं क्या ये पिक्चर विजए ने क्लिक की है क्योंकि से पहले विजए और रश्मिका के कुछ पोस्ट को देख कर फैंस ने almost confirm कर दिया था कि ये दोनों साथ हैं महि कुछ फैंस ने रश्मिका के पोस्ट पर लिखा कॉफी विजए फोलोड बाई रेज़्ध धान जिमोजी and fans are absolutely loving it. I love you, I love you, I love you, love you, I love you. झाल झाल जया बच्चन ने अपने हस्बिन्ट और मेगा स्टार अमिताब बच्चन के साथ अपने बॉन्ड पर की बात जया बच्चन ने बिगबी के साथ अपने खूबसूरत रिष्टे की हर्ट वार्मिंग डीटेल्स की शेयर वेटरन अक्ट्रिस ने बताया आखिर अमिताब बच्चन के साथ शादी के 40 साल बाद भी कैसा है जया जी का उनके साथ का रिलेशन जया बच्चन और अमिताब बच्चन की शादी को 40 साल से ज्यादा हो चुके है और उनका रिष्टा समय की हर कसोटी पर खड़ा उत्रा है और रिसेंटली जया बच्चन बिगबी के साथ अपने बॉन को लेकर हुई ओपन आप उन्होंने कहा कैसे बिगबी है उनके बेस्ट फ्रेंड यही नहीं जया बच्चन ने आगे ये भी मेंशन की वो उनसे कुछ भी नहीं करती है हाइड जया बच्चन ने ये बाते अपनी ग्रैंड डॉर्टर नाव्या नवेली नंदा के पॉड़कास्ट पर कही है सीजन तुके फाइनल एपिसोड पर जया बच्चन, श्वेता बच्चन और नाव्या लव और फ्रेंडशिप पर कैंड़ कॉन्वेसेशन करती दिखाई दी इस दौरान नाव्या ने पूछा, if two people are just friends, is it correct to put romance in between a friendship? जया बच्चन ने जवाब में कहा, my closest friends are inside my house. इस पर श्वेता बच्चन ने भी अपना viewpoints सामने रखा, I don't know why everyone likes to say, my daughter is my best friend, or my son is my best friend, जिस पर जया ने कहा आखिर इसमें गलत क्या है, to which श्वेता responded, we are not friends, you are my mother, there are certain lines that I cannot cross with you, my children are my children and my friends are my friends. जबकि नाव्या कहती दिखी, now you are a parent and she is a parent, so you both can be friends, वैसे नाव्या ने इस बीच रिवील किया कैसे जब उनकी Grand Mother जया बच्चन के दोस्त आते हैं, तो वो एक खास तरह से उनसे बात करते हैं, पर वो उस तरह से उनसे बात नहीं कर सकती, खेर, लेकिन इस एपिसोड की एक सबसे इंट्रेस्टिंग हाइलाइट अमिताप बच्चन और जया बच्चन का बॉन रहा जो उनके फैंस को भी क्यूट लगा हैं, बच्चन आते एकलते हैं, हुआ हैं, बच्चने को एक टूँ आते हैं, बच्चन का शजलें , reinst Cornấn mend Original Tos सल्मान खान की शाड़ो से फाइनली निकले उनके ब्रादर इन लौ आयूश शर्मा आयूश ने किया रियाक्ट सल्मान खान फिल्म के बाहर फिल्म करके वो कैसा फिल कर रहे हैं और सल्मान खान ने क्या कहा आयूश की इस फिल्म पर जो बिना सल्मान खान के help के उन्होंने की है आयूश शर्मा अपनी much talked about action thriller रुसलान को लेकर काफे excited है और recently फिल्म की टीम के साथ उन्होंने इस फिल्म का trailer launch किया यहां मीडिया ने सबसे पहले आयूश से जानना चाहा आखिरोंने कैसा लग रहा है पहली बार सल्मान खान फिल्म के बाहर काम करके आयूश इस दाइव दाइव करे लिए और उसी टाइम के बिदर मिया सार में रुस्तान को डिसकास कर रहे एंद उवी इस अद्टेष्टन को दिसक्स कर रहे तो और फो गश्तान को बनिया और मैं को लगता है कि जितना भी मैं spoilt था उतना रादमोन सर ने और कर ना थीक कर कोई चांस ही तरह स्पोय होने का वाट, you know, honestly, sir, it is not about the intention पहले से, ना फैमली का ना मेरा ऐसा कोई इसा कोई इसा नहीं नहीं ता कि हम सिर्फ घर में फिल्स करेंगे मैं कैट्टर हुआ, मैं बाथ हंग्री हुँआ, मुझे जितनी अच्छी फिल्मी मिलेंगी, मैं करना चाहूंगा, पैशिनिटली करना चाहूंगा, चाहे वो किसी भी प्रड़क्शन का हो, किसी के साथ भी हो, I would love to work, मेरी जर्नी भी शुरू हुई है, और I don't think so, कि मैं आपस लिबर्टी में हूँ, कि मैं सिफ्फ comfort zone में रहना चाहता हूं, आगे Ayyush ने भी कहा कि वो फिरहाल Salman Khan films के बाहर काम करके बहुत excited है, लेकिन आगे वो definitely मौका मिलने पर फिर से उनके साथ काम करना चाहेंगे, It is not a conscious decision, It is, I would say, I am grateful that Mr. Radhamon Sir chose me for this film, and I hope that I get more films outside, I keep working outside, and whenever, whenever, SKF does ask me to do a film back with him, it will be an honor to go back to SKF and work with him as well. यहां Ayyush ने बात की कैसे उन्होंने अब तक अपने heroes के साथ camera face किया है, और खुद को वो काफी लखी समझते हैं, उन्होंने कहा कैसे अर्बास सुहिर के साथ उन्होंने लव यात्री और सल्मान खान के साथ उन्होंने अंतिम में camera face किया, और वो सूपर excited हैं सुनील श्रेटी के साथ काम करके और उनका एक सपना भी पूरा हुआ है, बॉका मिल रहा है अपने heroes के साथ काम करने का, जाए एक सीन शेर करने का, तो बस सब्सक्राइब कर रहा हुआ है, जाए तो सुहल भाए, अर्बास भाए, आपने सही पहचाना भाए लगाजरी के में एक guest appearance मन को देके आया क्यूंकि मुझे बजे बस उनके साथ camera में आना था, फिर मेरी किसमा चमकी जब सल्मान भाए ने कुद कामरा में मेरे साथ आए, तो मुझे बहुत एक you know mesmerizing feeling थी वो करनी की तो I've always looked up to Sunil sir, I always feel that he is, he is very dynamic and you know I love the way he is, I love his charisma, I want man ko पहले off camera जानता था, because of so many years I know him off camera and he's always been the most wonderful men I have known in the industry, so nice, so kind. वैसे Salman Khan ने आयूश को support करने के लिए फिल्म के trailer को social media पर शेयर किया और लिखा, आयूश can see the hard work, effort and dedication put into Ruslan, no matter what, just keep giving it your best, hard work will always pay off, God bless and wish you all the best, roaring in cinemas on 26th April 2024, वैसे इस event पर हुआ और भी कुछ खास, take a look. सुश्मीता सेन डेफिनेटली एक दमदार actress है बॉलिवुड की, लेकिन फिर भी उनके काम से जादा हुनकी लव लाइफ करती है लोगों को attract, और ऐसा होना लाजमी है, आखिर सुश्मीता कई लोगों को कट चुकी है डेट. इस कड़ी में जबकि रोहमन शौल के साथ उनका relationship सुर्खियों में रहा है. दोनों के breakup ने खुब public attention खीची थी in 2021, हलाकि आज भी अपने former boyfriend के साथ सुश्मीता बार बार spot हो जाते हैं और ex-partners के बीच अच्छा bond भी है. In fact, दोनों एक दूसरे के biggest cheerleaders हैं और अब सुश्मीता ने अपने ex के साथ दोस्ती maintain करने पर अपना perspective शेयर किया और कहा कि ये possible है. She said definitely, but I think it's hard and confusing. Many people can be friends with their exes and not know where to draw the line or have boundaries. But it's possible because I've seen it happen and I'm blessed to have it in my life as well. वहीं marriage पर अपने thoughts शेयर करते हुए उनों ने कहा कि ऐसी situation ही नहीं रही उनके ले कभी. सुश्मीता ने शादी करने के right reason पर बात करते हुए का कि neither the biological clock nor the right time provided by social conditioning should make you want to take this decision. पर सुश्मीता ने right person मिलने पर अपनी शादी करने की बात भी साफ की. But if the right person is right and ticks all the boxes as far as I'm concerned, of course I will get married, she concluded. इस दौरान सुश्मीता ने heartbreak पर पूछे गई सवाल का भी जवाब दिया और बताया कि कैसे वो dignity के साथ इसे करती हैं handle. सुश्मीता का कहना है कि उनकी life एक open book है क्योंकि उन्होंने इसे honesty और fearlessly जिया है. हाला कि इसके साथ वो ये भी मानती है that dignity is something that does not show in one aspect of life. So all the decisions you take, whether they hurt you, whether you're betrayed, or whether you were at fault, don't matter. The point is that something wasn't meant to be and it had to stay for as long as it could teach you something. You value that lesson and move on, said Sushmita. Well, kya ab log Rohman, Shawl aur Sushmita ki equation ko nahin karenge, judge? हम आज प्राज jijा kे प्लेश, जूले को, था रे उनकी त्राज प्रकों जाएकोंगा है. On how much you! How you wanna your father with me? प्रश्मिक आम प्राइब प्रश्मिक आम प्राइब पलकि Ranbir की most annoying habit का भी खुलासा किया Yes, you heard it right. रश्मिका को Ranbir की एक आदत जरा भी नहीं अची लगती और वो जुसके बारे में सवाल किये जाने पर उन्होंने Ranbir को बताया zen. She said, that man just does not have anything going on in his head. He is so peaceful, like I asked him, what are you thinking about? And he said, nothing. He is full zen. That's like a perspective I have of him. He is full zen. And I was like, oh wow, that is a blessing. Rashmika ने आगे आट किया कि एक अक्टर के रूप में रन्बीर हमेशा हर चीज को लेकर रहते हैं, overdriven. वहीं शोपर रश्मिका को फिल्म को मिले criticism पर भी react करते देखा गया, जो on the grounds of misogyny animal को मिली थी, और जिस पर actress ने कहा कि ये खास रखे character के बारे में थी, जिसका दिमाग खराब तोर जो अपने फादर के लिए किसी भी extent तक जा सकता है. रश्मिका ने कहा, it's just a film about this character, and he's just messed up in his head. He will go to any length for his father, and he's also transitioning. If you want the film to be raw, real and correct, this is how the film is going to be. ऐसे में जब नेहा ने रश्मिका के particular करवाचौच सीन की बाद उठाई, जिसमें उनकी डायलोग delivery की वजए से उने काफी ट्रोल किया गया था, जब फिल्म का ट्रेलर रिलीज हुआ था. तो इस पर रश्मिका ने रिस्पॉंड करते वे कहा, कि ये 9-minute लंबा सीन था, जिसे सेट्स पर मौझूद लोगों से मिली थी appreciation. रश्मिका के मताबिक, in my head, I went into the space when I did the 9-minute scene. Everyone on the set liked it. But people are now trolling me. Am I living in a bubble? Are people now gonna like the scene because you know what you have shot but people don't? People just know that 10-second scene. So I don't ever in life want to be in a bubble. I need to be on the ground. I need to talk to people. I need to know what's really going on. I don't want to be like I'm an actor. Everything I do is cool. That's not me. Well, Sandeep Reddy Vanga के direction में बनी Animal 2023 की highest grossing film है और जिसकी चर्चा अब तक है. इस film में रश्मिका मननाना रंबीर कपूर के अलावा, अनिल कपूर और तृत्ती दिमरी भी थे जिन्हें उनके छोटे से रोल के लिए अच्छी खासी लाइमलाइट मिली. इस वीडियो को देखकर नेटिजन के लिए अच्छी खासी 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 और यहां एक पापराजी ने नाइरा से कहा, वो बैक से भी पिक्चर क्लिक करवाएं, जो नाइरा को पसंद नहीं आया और उन्होंने पैप से पूछ लिया यह पीछे से क्या होता है? इस वीडियो को देखकर नेटिजन्स भी अपसे है और वो पैप्स के इस बेहवियर को च्रोल कर रहे हैं. बॉबी दियोल पर अपनी फिल्म आनिमल का फीवर अभी भी चड़ा हुआ है और सोशल मीडिया पर उन्होंने अपने अबरार से मिलते जुलते लुक की कुछ पिक्चर को शेयर किया है, वहीं फैंस को भी लॉड बॉबी का यह यह लुक पसंद आया है. अक्टरस दिशा पाथनी ने अपनी फिल्म कल की 2898 AD के इटली स्केडियूल की पिक्चर को सोशल मीडिया पर डम किया है और इसमें से एक खास पिक्चर वाइरल हो रही है जिसमें प्रभास दिशा के साथ एक सेलफी में नजर आ रहे हैं. दिशा ने अपनी पिक्चर को कैप्चिन दिया है इटली फोटो डम्प। फिल्म बड़े मिया छोटे मिया के डिरेक्टर अली अबबास जफर ने रिवील किया है कि कैसे फिल्म के सेट पर अक्षे कुमार और ताइगर श्रॉफ फिल्म के विलन पृत्वी राज से ग्रजस रखते थे. Ali Abbas Zafar ने हसते हुए अपने एक statement में कहा है, Prithvi would only come on the set only for four hours since he was shooting for two other really big films. And when he would be there, Akshay Sar and Tiger used to tell me that they felt like junior artists because all the attention would be on him. आए उबास प्रॉकों कर दो झाल झाल झाल